मेरे प्यारे दर्शकों को आपके सबसे पसंदीदा डिबेट शो देश की बहस में दीपक चौरसियाखा नमस्कार सबसे पहले शुरुआत करूँगा आप सबी को बहुत बहुत नया साल मुबारक हो मेरी यही कामना है आप स्वस्त रहें मस्त रहें और पूरे साल को बड़ी अच्छी तरह से इंजॉय करें देश की बहस की शुरुआत करते हैं और बताते हैं क्या है आज बहस का मुद्दा क्योंकि कन्या कुमारी से शीर भवानी तक, कोटेश्वर से कामाक्या तक, लक्षडीब से लेह तक जो सबसे बड़ा मुद्दा होता है उसमें हम आपकी राय जानकर चुनते हैं देश की बहस का विशह बहस की दशा और दिशा भी आपके माध्यम से तै होती है साथी शो में आप और हमारे एक्सपर्ट पैनल मंच को साजा करते हैं और देश में होरे ही सबसे बड़ी हलचल पर बेबाकी से अपनी बात रखते हैं तो आईए शुरू करें देश की बहस, माननी जंता और मेहमानों के साथ आज आपने देश की बहस का जो मुद्दा तै किया है वो है 2021 में आतंकिस्तान पर और तेजों का प्रहार इसे 80 फीज़ी लोगों ने वोट देकर देश की बहस का मुद्दा बनाना चाहा है जो हमें छेड़ेगा उसे छोड़ेंगे नहीं आतंकवाद पर न्यू इंडिया की आक्रामक नीती का असर है कि घाटी में आतंक और उसके कमांडरों को चुन चुन कर काम तमाम किया जा रहा है इसलिए पाकिस्तान और उसकी आतंकी तंजी में बौकलाई हुई है इसी बॉकलहट का असर है कि अब आतंकी निशाने पर गैर मुसल्मान यानि हिंदो और सिखों को निशाना बनाने में लगे हैं इसलामाबाद की शेयर पर जो एजंडा पाकिस्तान में हिंदो के खिलाफ चल रहा है कल शाम श्रीनगर में सक्पाल निश्चल की हत्या करने वाले आतंकी ने धमकी भरा फोस्टर जारी क्या है कि घाटी में हिंदो को बसने नहीं देंगे मगर टियारे जैसे आतंकी संगठन लाक हत्कंडा चला ले उनका हश्र वही होगा जो लश्कर और जैस के कमांडरों का हुआ है अल्ला हुआ अक्बर जैसे मजभी नारे लगाती हुई कटर पंथियों की भिल्म पाकिस्तान में हिंदों की आस्था पर सबसे बड़े हमले को अंजाम दिया 150 साल पुराने एतिहासिंग मंदिर में हमली की ये वो बोलती तज़्वीरे हैं जिसने साफ कर दिया कि इमरान के कटरपंथी हिंदूं से कितनी नफरत करते हैं हमले के बाद इमरान सरकार कटरपंथियों के गरफतारी का जो दावा कर रही है उसमें कितना बड़ा ढूंग है ये आप देखी कटरपंथी मौलाना जिसने मंदिर को तहस नहस करने की साज़शे रची थी खैबर पक्तून ख्वा में वो भड़काओं तकरीरे करता रहा और पाकिस्तान सरकार तमाशा देखती रही भड़काओं मौलाना ने ही कहा था कि जो मंदिर गिराने में मारा जाएगा वो शहीद कहलाएगा और हुआ वही जिसका डर पाकिस्तान में अलवसंख्यक हिंदूओं को था इस हिमाकत के बाद पाकिस्तान में अलवसंख्यक हिंदूओं का खून खॉल उठा एक तरफ पाकिस्तान में हिंदूों के खिलाब कटरबंती जमाते जहर उगल रही तो दूसरी ओर जमू कश्मीर में बदले हालात पे पाकिस्तानी आतंग हिंदूों को टार्गेट करने लगा टी आरेफ के आतंकियों ने श्रेनगर में 70 साल के सत्पाल निश्चल के हत्या कर दी थी सत्पाल निश्चल को हाली में नए निवास कानून के तहट श्रेनगर में घर और दुकान खरीदने का सर्टिफिकेट मिला था घाटी में हिंदू और सिखों की बड़ती हिस्सेदारी से पाकिस्तानी गैंग बखलाया हुआ है इसलिए कभी नगरोटा और उरी जैसे साज़िशों के जरिये कश्मीर को जलाने की पाकिस्तानी साज़िशन रची गई जिस पर डारेक्ट एक्शन भी हुआ एक साल के अंदर कश्मीर में 225 आतंकियों का काम तमाम किया गया आज देश की बहस में इसी मुद्दे पर चर्चा करने जा रहे है कि जम्मु कश्मीर में आतंकियों के निशाने पर क्यों आ गये हिंदू और कैसे नफरत से आतंकी आग भलका रहा है पाकिस्तान तो देश की बहस में हमारा आज का सवाल इसी से जुड़ा हुआ है क्या पाकिस्तान हिंदू का दुश्मन बन गया है आप शो के दौरान इस मुद्धे पर अपनी राय हाँ या ना में हमारी वेबसाइट पर दे सकते हैं आप हमारे मुबाइल एप पर जा सकते हैं आप हमारे ट्विटर हैंडल का स्तिमाल कर सकते हैं आप हमारे फेस्बूक पेज पर भी जा सकते हैं अगर शो के दौरान आपकी कोई राय सुझाओ या फिर आप शो में शामिल होना चाहते हैं तो एक छोटा सा वीडियो बना कर हमें 971-00-2266 पर वाट्सप कर दें तो बैस की चुरूआत करते हैं आज इस बड़ी बहस में हिंदुस्तान के नुमाइंदे होंगे और पाकिस्तान से भी हमारे गैस्क जुड़ेंगे लेकिन सवाल यही होगा क्यों हिंदुों का दुष्मन बन गया है पाकिस्तान दो दिन पहले तस्वीर दिया आज भारत ने क गई सुप्रिम कोर्ड के कहने पर उसका जीनो द्वार हो रहा था क्या पाकिस्तान के प्रशाशन के हाथ से वहां के मौला नाम मौलवी निकल चुके हैं इसी पर बात होगी सबसे पहले मैं आब अंतित करूँगा प्रेम शुकला जी को भारती जंता पार्टी के रास्टी हैं मेरे साथ मेजर जनरल के के सिनहा जुड़ गए हैं जाने माने डिफेंस एक्सपर्ट हैं देश और दुनिया की तमाम गती विदियों पर नज़ा रखते हैं मेरे साथ लेटिनन जनरल गुरमीच सिंग है फॉर्मर डिप्टी चीफ आर्मी स्टाफ हैं मेरे साथ बात करूंगा आप सबको नए साल की बदाई देते हुए कि आप सभी को नया साल बहुत बहुत शुबो प्रेम शुकला जी सबसे पहले मैं शुरुआत आप से करूंगा और मैं यह कहूंगा कि क्यों पाकिस्तान के निशाने पर अब हिंदू आ गए हैं कश्मीर में टियार दिपक जी सबसे पहले मैं आज आपके दर्शकों को आपको सारे लोगों को नौवर्ष की शुब कामना है दूँगा बाद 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 सबका जो है वो शांतिपूर्ण वीते सबका विकास जो है बड़े मुद्दे की बात यह है पाकिस्तान हिंदूओं का विरोध भाई पाकिस्तान की बुनियाद हिंदू द्रोव पर है जिनको हिंदूओं के विरोध में जाकर पाक्त मुसल्मानों का राष्ट बनाना था संकल्पना ही पाकिस्तान की हिंदू द्रोव के आधर पर थी और जब ऐसा चुना गया था शुक्रवार का दिन जुमे की नमाज का समय कि सारे मुसल्मान उसों मस्जिद में रहेंगे और हिंदूओं को हम चुन-चुन कर मारेंगे 12 मार्च 1993 देख लीजिए आप 2006 में जो ट्रेंस में मुंबई की ट्रेनों में जो है बमविस्फोट हुए निशान पर कोने हिंदू है अगर कश्मीर की घाटी में कश्मीरी पंडितों को चुन-चुन कर मारा जाता है तो निशाने पर हिंदू है 26 11 की घटना होती है निशाने पर हिंदू और यहूदी है तो पाकिस्तान की पिछले जब से पाकिस्तान का जर्म हुआ है पाकिस्तान 1947 में हिंदों की हत्या कर दीगे, किसने कर दीगे पाकिस्तान के निव में हिंदू द्रोव है पाकिस्तान के निव में कटरता है पाकिस्तान के निव में यजीद का इसलाम है जिसके तहट लगातार जो भी इमानदार है शांतिप्री है, विकास गामी है ऐसे लोगों की हत्या करना उनके किलाफ इंसा करना भाई पाकिस्तान में जरा शीया समुदाय जरा सा शांतिकी बात करता है तो उनकी मस्जिदों में आप देखतें किस तरह नमाज अता करने लोग कड़े होते हैं उनकी हत्या किर दी जाती है एहमदिया जो है वो शांतिवाद, शांतिपूर्ण बातें करता है एहमदिया को बैन कर दिया जाता है हिंदू मंदिरों में सैकडों की तादाद में हिंदू मंदिरों को या तो धुस्त कर दिया गया या उनको मस्जिदों में बदल दिया गया या उनको commercial complex से बदल दिया गया कारण क्या है कारण सिर्फ यह है कि पाकिस्तान इस बात को जुटलाना चाहता है कि पाकिस्तान के पूर्वजिंदू थे भाई पाकिस्तान का इतिहास क्या है पाकिस्तान का इतिहास 77 वर्ष पुराना है और पाकिस्तान का जो धर्म है उसका इतिहास क्या है तो उसका इतिहास भी बड़ी मुस्किल से 1300 वर्ष पुराना है 5000 वर्ष पुराना आपकी संभिता है और इस 5000 वर्ष की पुरानी संभिता में आप 3300 वर्ष आप क्या थे या तो हिंदू थे या तो बौद थे या तो जैन थे तो ऐसी इस्थिती में पाकिस्तान के पास में अपने पूर्वजों को भुलाने के लिए कि हमारे पूर्वज हिंदू थे, हम कालांतर में मुसलमान बने हैं, और मुसलमान बनने के बहुत दिनों के बाद, हम पाकिस्तान का हमने निर्मान किया है, एक ऐसा अभिशब्त देश है, जिसका अपना कोई इतिहास नहीं है, जिस इतिहास पर गर्व कर सके, इतिहास पर गर्व करने की बात आएगी, मोहिन जोदलो की बात आएगी, तो मोहिन जोदलो क्या इसलामिक था, क्या अब बात करेंगे तक्षिला विशुविद्याले, तो क्या इसलामिक विशुविद्याले था, क्या वो, तो आप पाकिस्तान का ऐसा कोई शहर नहीं है है यहाँ पर उनकी जो शकल और अकल है वो किसी कॉमेडियन से कम नहीं लगती देखें बहुत शुक्रिया दीप्रिक चुरासिया साब मैं सिरफ इतना कहता हूँ कि अगर कल का भूला हुआ आज वापस घर आ जाए तो उसे भूला हुआ नहीं कहते हम लोगों ने कमर्चिमा पर आपकी बहुलति मान गए आप दस हजार साल पुराने आपकी सब्वता है पाकिस्तान की लेकिन आपका है क्या मुझे आप आप चाहते हैं बहूं के नबहुर आप जाते हैं मैं बहुल को मुझे बात करने देना सर इस भूल हमने हम मुसलमान आप हिंदू आप अपनी जगह खुछ रहे हमें अपनी जगह को फाकशतांगत में जिन्हों ने मंदर ग़ना है उनको सजा मिलिनी चाहिए पर जिन्हों ने इंडिया में बाबरी मसिजद गराया ऑट वोगा आप आप हमारी सुप्रीम कोर्ड ने तो मंदर गिरने पर नोटिस दिया है, आपकी सुप्रीम कोर्ड ने का मंदर गिरा मस्जद गिरी है तो मंदर बनाओ, L.K. एडवानी समेच सारे लोगों को छोड़ दिया गया, आपकी अदालते मसजदों को गिराने वाले और तबाख करने को छोड़ देती हैं और आप यहां पर बैट के मुझे लेक्चर देते हैं अपनी सेकुलरिसम पे और अपने हिंदू होने पर या आपके जो हिंदू को मजब को प्रीश करने वाले कहती हैं मसाजद किरा दो टरंप जब दिल्ली में मौझूद था तो आरे सोस और बीची ब लोगों ने मस्जिदे किराईं और मस्जिदों के में नाम नहीं परता कौन को रंदर है जेंड में वो ताहिर हुसेइन जो आपका कांसलर था वो हिंदू था जिसने दंगा विलाए कमर चीमा आदे अदूरेफेक्ट पर बात मत करिए बाबरी मस्जद एक अलग मस्ज़ा पता देश के अंदर करोड़ों मस्जिदें हैं और आपको पता है इसलाम की सबस्केबर मजजिद कि ने बनवाई थी एक हिंदू राजा ने के रलमें आप क्या जानते हैं आप क्या जानते बताईए ना प्रेंसिकला जी बनवाई थी कि नहीं दुनिया की पहली मस्जिद भा कर दो कर रहे हैं राम मंदिर का विद्धान्स करके बाब बनाए गया था इसके बावजूत हिंदुस्तान की पांच एकड़ भूम जो है कमर चीमा से परशरमी की शीमा पार कर जाएं तब भी आप अपरे पूर्वज रही बदल पाएंगे पूर्वस मुदलने का किसी के पास किसी प्रकार की कोई टेकलोजी नहीं है आपके पूर्वस हिंदु के आपके धमनियों में शिराओं में हिंदु का रखत है आपका डियने टेस्ट का लीजिए हिंदु का रखत है आप हिंदु है आपके पूर्वस हिंदु है आप पेशर म करना पड़ेगा प्रीज लगातार मत बोलें आप मीं पत्रकार है और यह नहीं जाता है याद रखें आपके दिने में अर्भी डिने नहीं है आपके दीने में तुर्किस्तार के दीने नहीं है कमर चीमा आप पिद्दी और पिद्दी का शुर्बा आपकी उकात नहीं है कि भारत की तरव हाथ उठा के देख लेए आप आपकी उकात नहीं है भारत की तरव हाथ उठा के देख लिजिए जनरल सिना साब ने चार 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 जंद लड़ी है सुन लीजिए कैसे भागे थे करगिल से आपके सेरिक जनरल सिना बताईए कमर चीमा को कैसे भागे थे करगिल से पाकिस्तान के सेरिक जान बटा के कैसे भीट माग रहे थे अपनी जान की सुन लीजिए कमर चीमा सिर्फ जनरल सिना को आडियो सुने पहले तो दीपक जी नए साल की आपको आपके चैनल को देश के सारे जो लोग सुन रहे हैं और हमारे जो गेस्ट बैठे हैं पाकिस्तान से नए साल का मुबारक और आपका बहुत सुब्र है यह हमरी ऐसी ख्वाइस है अब मैं मुद्दों पे आता हूँ आपने कारगिल की बात की मैं थोड़ा आउंगा क्योंकि आज का मुद्दा बड़ा अच्छा चुना है आपने देखे पाकिस्तान को यह मैं मानता हूँ जब बटवारा हुआ हमारा 47 में एक बहुत बड़ी भूल थी और वो भूल थी हिंदू-मुस्लिम डिवाइड उस पर हुई थी मैं इस बहस को वहां नहीं ले जाना चाहता हूँ मैं सामरिक द्रस्टी से और जो प्रैग्मेटिक है उसके आता हूँ मैं आपको ले जाता हूँ 1990, actually 1988 की बात है जब रश्या का जो USSR अस्टवाइल जब उसको तोड़ा गया और कैसे तुटा तालिबान और जितने भी आतंगवार्दी संगटन थे तो एक आवाज आई उठो उठो सवेरा हुआ, यह आवाजे गूसती थी आवगानिस्तान में पाकिस्तान में और फिर कश्मीर में, उठो उठो सवेरा हुआ, रूसने बाजी हारी है अब बारी कश्मीर की है जंग वहाँ पर जारी है यदि कश्मीर में रहना होगा अल्ला हू अक्बर कहना होगा ये मेरी आवाज नहीं है दीपक जी वो कहते थे यदि कश्मीर में रहना होगा अल्ला हू अक्बर कहना होगा ये और वो आपने देखा उस पस्पंजर को देखा 90 में जिस तरह से कश्मीर पंडितों की लाज बिचा दी और कैसे ये पूरे मॉडरन वर्ल्ड के अंदर में मिलिटरी हिस्ट्री के उपर में इस तरह का केवल दिखाई दिया 47 के बाद जब 10 मिलियन लोग विस्तापित हुए और भारत से वहां से भाग कर इधर आए इधर से उधर गए कहानी अधर है और इन्होंने इतना कटरवाद जिहाद भरा 88 और वो कौन थे इनको भी पता है जाउल हक साहब ने पाकिस्तान को आतंगवाद और कटरवाद और जिहाद के लाइन पे सुरू किया था आपका यही मुद्दा है आज किस तरह पाकिस्तान पूरे दुन्या को अखास करके जो कश्मीर में है भारत में वही अजंडा चलाना चाता है उसकी हार हुई थी दीपक जी आपने बहुत चीज़ें देखी हैं हमने बहुत जंगे लड़ी हैं 71 की कारगिल यह भीक मांगते हम लोगों ने इनको छोड़ दिया इनके सैनिक मरे पड़े थे मैंने अपने हाथों से इनके कलमा पढ़कर इनको हमने दफनाया उनकी जो भी थी हम यह मजहब है जो हिंदुस्तान निभाता है यह हमारे को गड़ गड़ाते थे पैर परते थे छोड़ दो हमने छोड़ दिया और यह कब छोड़ा यह है आपको पता ही है कारगिल वार की कहानी है बीर गाता है उसकी और यह जादा दिन नहीं हुआ है मगर आज मुझे यह लगता है कि ISI का जो अजंडा है इन्होंने किया था सुरूख खालिस्तान वो कहते थे कि हम बाट देंगे जितने भी बबर खाल्सा हो या जितने भी आतंगवादी का जो है संगठन उनको इन्होंने पना दे रखा है वहाँ तो हार गए और कुछ ने हराया हमारे सिक भाईयों ने आपको पता होगा ब्लू इस्टार के बाद किस तरह से पाकिस्तान की पूरी की पूरी नापाक जो इन्होंने प्लान बनाई थी उसको तबा कर दिया हमारे सिक और मैं सिक रिज्मेंट को बिलॉंग करता हूँ और मुझे बहुत कड़ी खुशी है और आज फिर उसी लाइन पे आपने अभी पताया कि किस तरह इन्होंने मार डाला एक बंदा डिमोग्राफी का जब पैटन बदल गया तीन सो सतर हट गए रिस्ट्रिक्शन्स कतम हो गए डी डी ए का अलेक्शन हो गया उसके बाद वो म है इसका पहला दिन है दिपक जी और ये पैनल में बैठे ये लोग सुन ले इन्होंने ट्राइ किया था नगरोटा में चार लोगों को भेजने के लिए और चार घंटे में सकड़गल बल से उनको वहाँ पर क्या दरसत हुई है एक आदमी टी आरफ के बाद टो टोटल बदल देंगे ये टी आरफ कहता है कि हम ये कर देंगे बाट देंगे आप एक हाथ लगा के देखो कश्मीर के लोग जिस तरह से डीडिये के अलेक्शन में हर्ट कुल के आए हैं वो लोग ये यकीन दिलाते हैं इनको सिखाएंगे कि मजभ क्या होती है हिंदो मुस्लिम क्य होता है अरे आप हमें बताते हो बाबरी माजिद सबसे बड़ा सेकंड लार्जिस्ट कंट्री है पाकिस्तान कहीं नहीं खड़ा होता हमें पता है कि हम अपने मुस्लिम भाईयों को कैसे रखते हैं यह आपके यहां से जासा मुसल्मान इस देश में रहते हैं और बहुत जाल चेहरा और चरितर बदल पाएगा क्या आपको लगता है या धीठ हो गया है अपको पूरे देश्वादियों को आज मुमारक बाद देता हूं नए नववर्च की और मैं आपको यह बता देना चाहता हूं कि पाजिस्तान की इंचेंट से नहीं वार्ष के खिलाब गलत है पागिस्तान अपनी कच्तरवादी नीतियों पर चलते चलते अपने आपको बहुत जाउल में ले गया है और इसकी हालत विश्व में बहुत नीते चली जाएगी यह 2020 में कहीं टिक नहीं पाएगा इसका इसका दरातम कभी कोई जनील सब कोई नाम नहीं रहेगा आतंक व कोच बदलेंगे नहीं बदलेंगे बहुत मजदीक से देखा है मेरे पाकिस्तान दस बार से जादा पाकिस्तान गया हूँ फकर यूसफ जाई बड़ी बड़ी बात कर रहे थे कमर चीमा मुसल्मानों के बारे में बाबरी मस्जिद के बारे में आप शियाओं के साथ क्या हो की आए पर मुसल्मान को मार रहा है आप लिक ए जो बहुगे वो काटेवे साथ समझा दीजिया आप तैंक्यू वेरी मच्च सबसे पहले दीपक आपको एंड जितने लोग देख रहे हमें अपने बाते की बागी पार्टिस्पेंट्स ने भी बाते की कि आपके मुल्क में मुसल्मान बड़े पुछे और हमारे कुछ दोस्तों ने कहा कि हमारे हां हिंदू बड़े पुछे या जो भी है मसाल दोनों तरफ है दीपक वाकिया हुआ टेरी गाओं करक में पुराना मंदिर था जिसको तोड़ा गया मतलब मैं कहता हूं किसी तरीके से भी उसको मैं यह नहीं कह सकता कि वो जिस्टिफाई होने वाली बात नही हमें इस चीज़ को बात रही पिर आपने एक और बात की कि शिया कमिनिटी को हम नान मुस्लिम डेकलेर करते हैं या मानते हैं तो यह बात बिलकुल हलत है कोई ऐसी बात नहीं है कि उनको सिर्फ अर्जू की बाइट निकाल के सुरा देता हूं वह आर्जू की बाइट निका कि हायात यानि आपकी धरम पर दी शायद जो जहां तक मुझे जान कारिए वो खुद बोलके नहीं थी कि शियाओं के साथ अत्याचार होता है हमको कुछ डिपार्टमेंटल स्टोर में नहीं जाना जा जाता है लिखा होता है कि सुनी आए तब इक उसने दीजिए सुने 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 अर्दीपक मेरी बात सुने बात ये है आप जो बात कर रहे हैं कि शियों के साथ वो कुछ एरियाद में ऐसी चीजे हैं कि वो सुनी और शिया आपस में कर रहे होते लेकिन उसका इससे कोई तालुक नहीं आपने अपने अब एक्सिप कर लिया आपने तो मुसलिम रगरों कहाँ गया, आपका उपा कहाँ गया, मुसल्मान मुसल्मान को क्यो मार रहा है पाकिस्तान में, इसका भी लोजिकल एक्प्रेशन दे दीजिए, आपने धर्म के अधार पर देश तो ले लिया, बन गे आपका पाकिस्तान, अब मुसल्मान ही मुसल्मान को क्यों मार रहा है देख कि लाजिक लाजिक देखे नए ने यह देखे मेरी बात मैंने कहा ना कि जो चीजे खलत है उसको में घलत कहूँ गहा उसको अगी जेस्टिफाइफ़। नहीं करता हो ना मुझे उसकी जरूरत है कि मैं उसको जिस्टिफाइब करूँ वो बेशक मंगलदेशु के साथ हुआ हो या बेशक हमारे हाँ माइनॉरिटी के साथ जो जायतिया होती है उनके उपर मैं ये बात कभी नहीं करता कि यार वो चीज बड़ी जिस्टिफाइबल ह मैं उसको इस से कंपेर करूँ कि हिंदुस्टान में उसके साथ ये होता है मेरे मुलक में लोग उनके साथ क्या करते हैं मुझे उसके उपर बात करनी चाहिए और मुझे ये है कि हमारी हुकूमत को उसके उपर स्टेप्स लेने चाहिए स्टिक्ली स्टेप्स लेने चाहिए इस वाके में जो करक वाना हुआ चौदा लोग इसमें गरिफतार हुए 45 इसमें से सस्पेक्ट है मौलाना शरीफ जिसने ये तक्रीर की थी जिसके बाद लोगों ने ये सारा जो मोब इकटा हूँ और उन्हों ने उस मंदर की बेहरमती की बलकि मैं कहता हूँ कि उस तरीके से जिस तरीके से मुसल्मान ब्लैस्पेमी लाज के उपर लोगों को मतलब जिसे कहते है जेरो में डिलवाते हैं उनको सजाय होती है तो मैं कहता हूँ तो इस के उपर भी ब्लैस्पेमी ला लगा दें कभी कराची में उसकी बेहुर्मती होगी कभी करक में होगी या किसी और जगा पे होगी और मेरे ख्याल मैं सेम लाइक देर जो हिंदुस्तान को भी करना चाहिए इसके उपर स्रिक्टी लॉस्क देने चाहिए कि कोई किसी के ऊपर ये नहीं है कि किसी की माजिव्ट ते ऊपर कोई हिंदू वहाँ पे अगर उनकी मतलब मिजॉरिटी आताकत है, तो उसके ऊपर चड़के उसको तोड़ पोड़ शुरू करते क्यार. सर करोलो मज़ित है इंडुस्तार में हर जुम में नमाज होती है हर दिन नमाज होती है लेटिने जनरल गुरमीद सिंग के पास चलता हूँ ठीक है मैंने आपकी बात मानी आप अच्छी बात कर रहे हैं कि कारवाई होनी चाहिए पर जनरल साफ होता है क्या हिंदू विरोत के क्याधार पर आपने पाकिस्तान ले लिया लेकिन अब पाकिस्तान आपस में कट मर रहे हैं यह क्या दर्शाता है इसके बीचे जनरल साफ क्या लोजिक है और वहीं कश्मीर में रेप्लिकेट करना चाहते हैं दीपर जी आपने ठीक कर लेकिए जो एक पवित्र मंदर में बहुत शर्मनात और परदाश के बाहर वाली बात है यह दो हमारे तीनों पाकिस्तान से बैठे हुए है इनको अपने इस फ़र्श रूप से बोलना चाहिए है कि वो इस बात के लिए शर्मनात है और सबसे बड़ी बात है देखिए दीपर जी यह कोई आइसोलेटेड इसि इसी परकारUNT बरबात किया है जा इसको पिल्कुल चेंज किया है बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान में सोच क्या है और यह जो हुआ है मंदर में यह जो वौल्वी ने फत्वा दिया है उकसाय है भीड को और जाकर वहापर तोड़ फोड़ की है इसके पीछे में इनकी सोच कहां थी administration कहां था actually मौलवी ने करवाया है ये एक planned affair है और ये चलता ही रहा है धरम परिवर्तन और इस परकार जो minorities है उनके उपर में access करना ये इनका एक तरीका बन गया है ये तो hate और violence के बीज बो रहे हैं इनको मालू नहीं है इन्हों अपने पूरे राश्ट को अपने पूरी पाकिस्ता को कितना बड़ा थोखा दिया है इन्हों ने अपने सबाद को ही तबा किया है मैं तो कहूंगा कि देखिए ये जो इसके पीछे में जो आइसाई है इसके पीछे में जो मौल भी है इसके पीछे में जो पाकिस्तान आभी का हाँ है ये अपने ही देश को तबार कर रहे हैं ये तो आग बंदिर पे लिगाई है ये आग इन्होंने अफले अपने सेgles को लगाई है इन्नोंने अपने समाफ को लगाई है ये देखिए अभे नए साल में अभी हम एंटर हुए हैं इनको सोचना चाहिए कि क्या-क्या गलतियां कर रहे हैं जिस परकार से इनकी टर्रीजम, जूट, डिनाइबिल्टी, चाइना के साथ में नापाग गठमंदन चल रहा है और ये अपने पूरे देश को, पूरे समाद को जिस परकार से चाहता हूं कि आपका क्या रोल है, आपका समाद भी क्या रोल है, क्या आप इस चीज़ को रोक नहीं सकते हैं, और देखिए, अभी इतनी जड़े उसकी गहरी हो गए हैं, ये अपने आद से हमको बता रहे हैं, अभी तो जो स्तिती बन रही है आने वाले समय में, उसमें प लेकिन मेरी इनकों एक पत है, कि अपनी माना रिटिट के और ये समझते नहीं हैं, आस्ता और धरम क्या चीज़ भी जो इस विष्य के उपर में इनोरे इस आप होचाई हैं, शिया को सुन्नी ना मारता, ये हमदिया को ना मारते, बलुचों को ना मारते, सिंधियों को ना म मुझे बताईए आपकी पार्टी तो इतने साल सत्ता में रही है आपने जो यह अलगावाद और कटरवाद को बीज बोया है मंदिर तो टूड़ गया लेकिन एक दिन आपका देश भी टूटेगा जिस तरीके से मंदिर टूटा है आपने मंदिर में आग लगाई है ऐसी आग आपके देश में लगी हुई है मानते या नहीं वरना आपकी बीबी मर्या नवाज निकल के यह ना कह रही होती गो निया जी गो दीपक जी पहले तो मैं आपका शुक्रिया दा करूंगा और फिर मैं अपने पाकिस्तान की तरफ से तबाम हिंदुस्तान में रहने वाले कहां से करो अभी आपके जेसी ओशी हो शहीद कर दिया है बादर पर अभी अभी आपदे गोली हम करें की बाद बड़ी अच्छी बाते ही आप चलाए गोली हम करें मन की बाद आप कि आप दिना चालता था कि हमारे तूर मुहबद की बात रहेंगे यह और यह पार वे नहीं ने बंदिर तोर दिया बड़े प्यार की बात है ते प्यारी की बाते यह आपका मोख़वते है भारत के प्रति जो खूछ धराबा आप करते हैं कि जब बोलते हैं जहर उगलते हैं आप क्यों उगलते हैं कुछ पता नहीं क्या बजाया पटा नहीं अच्छा एक मिन रुख जाएए रुख जाएए जहर मैं उगल रहा हूँ या आपके होम मिनिस्टर क्या बोलते हैं वजीरे दाकला सुरिए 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 जहर को नुगल रहा है में बताता हूँ फ्रेम में सब को रखिएगा शेक राशित की बाइट दो बार सुनाएगा हमारे लिए पाकिस्तान जिंदगी है पाकिस्तान मौथ है अगर किसी ने पाकिस्तान की तरफ मेली आंख से देखा तो वो आंखें निकाल दी जाएगी और ना फिर घास उगेगी ना चिडियां चैकेंगी ना मंदरों में घंटियां बजेगी क्योंके पाकिस्तान मौथ है जिसे सारी दुनिया की मौसल्मान देख रहे हैं हमारे लिए पाकिस्तान जिंदगी है पाकिस्तान मौथ है अगर किसी ने पाकिस्तान की तरफ मेली आंख से देखा तो वो आंखें निकाल दी जाएगी और ना फिर घास उगेगी ना चिडियां चैकेंगी ना मंदरों में घंटियां बजेगी क्योंके पाकिस्तान मौसल्मानों का वो एक किला है जिसे सारी दुनिया की मौसल्मान द पाकिस्तान का नामों निशान मिट जाएगा पूरी पाकिस्तानी फॉच जाओगे तो पहुंचोगे तो फिर बात है उससे पहले हम आपको मेरे बात सुनिये मेरे बात सुनिये में दौर का रहने वाला हूं वहाँ कावच कावच चलती है सेंगे बड़ी लोकल सेंगे कि कुटा गधा घोड़ा बिल्ली कुछ भी पालो मुगालते मत पालो यह जो ओर कॉन्फिडेंजर है मरवादे का आपको पाले हुआ है यही चोरी की मिसाइले चोरी का नुकलियर बम भीक पे चलने वाला देश अब भिखमंगों का देश गधों का देश भारत को आखे दिखाएगा अभी घुज कर तुम्हारा बाला कोट में निकल लिया हुआ होता नुकलियर बम और का था निया जी की एक बार 1971 में गलती की थी इ देखे गधा बैट के दूसरों को गधा कर गए ते गधा को देखे आप अपने गधा बहुल देश की ये दसा है लड़कियों को जो है वो चीनियों के हवाले करते हो आयाशी करने के लिए अपनी बेहन बैटियों की जो असमत रही बचा सके जो मुसल्मानों की बात करे और मस्जिदे तोलने वाले के टुकडों पर पले आपको जो है आपको मुसल्मानों का मसीया मुसल्मानों की ठेकेदारी करने का हग किसने दिया आपकी हिम्मत रही है चीन के तनवे चार्टे में आपकी जीव करे म UCP करे आजब मस्जिदे गिरा रहा है शिक्तर मैंग करेंगे और सुकड़े करको पलता है अपने लिए दोखे नहीं रहाएं पर भादे लोगों मजदे गिरा देता है उसके टुक्रा पर परते हो आपको मुसल्मान होने को दोखें आप विक्मंगे विक्मंगे की गहरत होती है आप जैसों को भीख दो ही घ्जरे हो, भीखबंगे की भीख लेना ये तैわか도 है, पीजूर ऑने जैसा है, कि मुस्लिक नहीं दबाई नहीं जहा की तोधी को सुर्ट हुसे हुद्षोर उसके चंदे पर पलते हो, उसके ठुखड़े पर्पलते हो, आप सब गे हदे हो जो subscriptions केम तो यह आपको भारत के टेलिविजन नेटवर्क पर बुला कर बात कर रही है यही आपके उपर बड़ी कृपा है भाईया आपकी तो कोई गदे कर नम आपके आपके बड़े किरपा है लेकिन आप कमीज के दाहरे से बाहर निकल निकल ने पाकिस्तार के पुला मोरो करते किया मुझे बता हो न वहां की यह दो करते है घंगी बज गई थी प्र घूसके मारें गयं घंगी बज जाएगी आपके तो यह स्थिती है कारगिल में मारा आपको लतिया तो बतिया आपके अब आओ दरसामें आपके अब करेंगे भाई भारत की तरफ जरावा कि देखे चारड़कर मारेंगे अभी तो बाला कोट बारा है अगर हमने तरह कर लिया रावल पिंडी में मारेंगे और आप जो है भी का कटोरा लिए पुरी दुनिया में ताइब बड़ी लगत पहमिए आपकी आपको हैं कि गदे को गदे नजर आप जैसों को मैंने नौकर रखता हुए या आईए चलिया आप गदो को किरफ्तार कर लेंगे पाकिस्तान के बारे में एक आम भारती क्या सोचता है जरा डॉक्टर खान को बताईए एक हजार रुपे गिलों अद्रक मिलती है वो भी चीन से आई हुई सबसे पहले तो मेरे देशवाशियों को एपी नुय यर और यह जो अब हो रहा है इससे यह पता चलता है कि हमारी गौर्णमें जो पाकिस्तानियों के ऊपर एक मंदिर तोड़ने के लिए सर्जी को स्ट्राइक करने चाहिए दुबारा जिन से इनको पता चले कि हम इंदुस्तानी अपने मंदिरों को बचाने के लिए ना अपने देश में शक्षम है बलकि दूसरे देश में जाके भी बचा सकते हैं बिल्कुल सही राजेशिंग ये होगा ये एक दिन होगा पाकिस्तान को सिखाएंगे जनरल बक्षी मेरे साथ चुल गए मैजर जेनरल जीडी बक्षी जीडी बक्षी साब खान साब कह रहें कि चलो जो हो गया हो गया आप गुसके दिखाओ खतम कर देंगे डॉक्टर खान जो लातों के भूत है वो बातों से नहीं मानते हैं हम इनको कोई बात नहीं करेंगे कोई बात नहीं करेंगे ठीके साब 1971 में मैं उस युद में छा जब इनके देश के तेरा दिन के अंदर तेना दिन में दो टुकड़े हो गए थे नया देश मंगला देश बना था 93 हजार इनके कैदियों ने आत्म समर्पन किया था, फिर इनके डाउट पूरे नहीं हुए, शक इनके नहीं गए पूरी तरह से, फिर कारगिल में ये आए, दुबारा मार खाई, दुबारा मार खाई, फिर इनको हमने जो है एक चितावनी दी उड़ी के बाद, किसाब थोड़ा अप अगर साब समझने वाले समझ गए हैं, ना समझे वो अनाड़ी है, ये देश जो है, इकनॉमिक कोलाप्स की कागार पे है, दुब रहा है ये मल्ट, जो इनको साओधी रेपिया पैसे दिया करता था, उसने देना बंद कर दिया, वापस मांगे हैं अपने पैसे, वो उधार पूरा करने के लिए चीन से उधार दिये हैं, अब इनके एक नए जो है, रहनुमा आ गए है, तुर्की, वो वहाँ से कोई 200 ट्रेन करके, सीरियाई टेरिस्ट, वो इनको दे रहे हैं कि साब, आप भारत वर्ष में के अंदर गुसादो, हमको खलीफा मान लो, खलीफा, हर क किसी के तलवे चाटने को तैयार है, यह मुल्क, चाए चीन हो, चाए तुर्की हो, चाए साओधी अरेबिया हो, हर किसी के तलवे चाटने की, किसी तरह भारत के खिलाफ हमारी मदद कर, साब अब ऐसा वकत आ रहा है कि दुनिया आप से परिशान हो गई है, क्यूंकि आप चार टुकडे ना किये जाए, आपने दुनिया को चैन से रहने नहीं देना, आप ना चैन से खुद रह सकते हैं ना किसी और को रहने देंगे, और कोई लड़ने को नहीं तो अपनी माइनॉरिटीज को मारेंगे, हिंदू, मुसलिम, क्रिश्चिन की तो बात ही मत करिये जो की एहमदिया हैं, उनका जीना हराम कर रखा है, अपने सिंधी लोगों का, बलूची मुसल्मानों का, जो है पश्टून ख्वाजे मुसल्मानों का जीना हराम कर रखा है साथ, अफगानिस्तान के नाक में दम बने हुए हैं, उस बिचारे मुल्क को पिछले 30 सालों में इन्होंने तबाह करा दिया तबाह लड़ा लड़ा के और कोई नहीं तो पहले चलो रूस ने इन्वेजिन की अमरीकन आये फिर ये अपने तालिमानी गुजड़ गुजड़ के यहां पे ऐसी जंग कराई है कि वो मुल्क तबाह हो गया है सिर्फ इसलिए और इसलिए कि वो इनका पड़ोसी इरान इन से परेशान बंगलादेश इन से परेशान नेपाल इन से परेशान शिरी लंका इन से परेशान भारत की तो बाती मत करिये साब अब तो पूरी दुनिया में जहां आतंक वाद का कोई इंसिनेंट होता है सीधे और सीधे सारे तार पाकिस्तान से जुड़ी है, सीधे और सीधे, सारे तार पाकिस्तान के जुड़ी है, सब ये मुल्क ने दुनिया की नाक में दम कर लिया है, अब जो है ये वहाँ न्यूकलर बंब लेके बैठे हैं, और इनके कुछ मिनिस्टर अद्धी पाऊवा, दो पाऊवा, धेड़ पाऊवा के जोड़े जाएं, और अगर इसी चाल पे ये चलते रहे, तो एक दिन आप देखेंगे, पूरी दुनिया मिलकर आपको मारेगी, पूरी दुनिया आपसे परिशान होके आपके उपर वार करेगी पलट वार, ठीके साब, और फिर आपका वजूद नहीं रहेगा, आप नहीं समझ देगी रहती, तो आप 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 जो है, बहुत जाग उजरे, कामर्चीमा साब, मैं आपसे जानना चाहता हूं, कितना पिटेंगे, अभी डॉक्टर खान फिर धंकी दे रहे हैं, इस बार कर लो, बाला कोट कर लिए इस बार कर लो, कब तक आप अगली बार कर लो, कितने देश की लड़किया बेज रहे हैं, आप चाहिना, मतलब इतना गया गुजरा काम कोई देश करेगा, मैं कभी सोच भी नहीं सकता था, कि अपनी घर की बहु बेटियों को, वो दूसरे देश को बेज़ेगा, भई लो, उधार दे रहे हैं, लो, अज आज आपको टॉ खाओ, किसमे खाओ? आप पर रेटिंग बढ़ाओ, दीपेक चुरस चिया, तों सिरफ रेटिंग के चक्कर में सारी नफरत का धंदा करते हो, यह नेश नेशन रेटिंग के चकर में नफरत का धंदा करता है, अच्छा, पोई इंडिया में अकल वाले लोग है, जो आपके का मर्चिमा को एक बार चीमा के काम में रुए नली थी. शेक राशित का हुआ इनको एक पार और और सुना दो. का मरीमा शेक राशित का भाइट सनौ मेरे सामने इन्टिवी देनों मैंular 103 में में भाग दे हा था Yet रहा जो हमारे लिए पाकिस्तान जिंदगी है पाकिस्तान मौथ है अगर किसी ने पाकिस्तान की तरफ मेली आंख से देखा तो वो आंखें निकाल दी जाएंगी और ना फिर घास उगेगी ना चिडियां चैकेंगी ना मंदरों में घंटियां बजेगी क्योंके पाकिस्तान मौसल्मानों का वो एक किला है जिससे सारी दुनिया की मौसल्मान देख रहे हैं आपकी ओकाद चाहिना ने बता देखेंगे यह सही कहते हैं आप आगए ना पिल्ला जी के मंदर में गंटी नहीं बचेगी मैली आंख से देखोगे तो नहीं छोड़ेंगे यह शेकर शीद्रे बिल्कु टीका है और मैं बता देना चाहतू भारत को अमन से रहोगे तो अमन इनको बता दिए इनको बता दिखिए अभी डिकर भारत आप अरे यह कर दिया अगली कर दिया मर्ण यह केडा शपो जको कोसाईयों को भाबत कि अमन कि ए कुमर्चीमा को शि decision को तो आप समयते हो आप्मप्शी explained नफरत क्यों होती है आप लोगोंने 135 क्रोड लोगों को नफरत की आप करोड लोगों सिर्फ नफरत की आप सुन यह साल को लिए सवाल सुनberत की मुझे तो आप इसे हो गया है हमाद शुलिया कमर्छीमा एक बात बताइए और कितने साल पहले यह इसलाम पहले और dużo सब्सक्राइब्प्eshыл क्लिवार wedge करते लिमतन सिस्थ किस बीसे ना कितने साल पहले καंवर्ट हुसा रिपॉब्लिक या चीमा टाइटिल क्या होता है कमर चीमा चीमा का टाइटिल निल्बताता हूँ चीमा अरे भाई सुन लो मेरे बाई चीमा आजे सुनों सुनों मेरी बात सुनौं सुने सुनीए आप भड़के बड़ा देखे दीपक्ची ने आपको सचा आइना दिखाया, एक आइना देखने के बाद ऐसे भड़के कि आप रुकने के अनाम नहीं लेते, जी हाँ, देखिए दीपक जी, आपने क्या किया, कमर चीमा को एक आइना दिखाया और आप देखे कैसे भड़क गई ये, और आपको मैं बताता हूँ ये जो डाक्टर खान साब कह रहे थे, कि आप करके देखो, ये जब, देखे आपको याद होगा, पठान कोट, पठान कोट, सुने, प्लीज, प्लीज, अरे चीमा चिला सकता हूँ मैं, ज्याद़ तुम्हारे से, सुने आप, सुने, प्लीज, सुने, प्लीज, आपकी बात कर सवाल पूछ रहा हूँ ब्रेक के बाद जवाब करके रखिए कि आपका परिवार कितने साल पहले इसलाम में कनवर्ट हुआ हिंदू से इसलाम में कब कनवर्ट हूँ आपका परिवार याद करके ब्रेक के बाद सवाल का जवाब तयार रखिएगा कितने साल पहले इसलाम में कनवर्ट हुए आपके घर के लोग बताईएगा मुझे ब्रेक के लिए रुक रहा हूँ